आज हम देखेंगे hello world program in shell scripting तो shell scripting में अपको hello world program बनाना है तो एक line का code है कुछ ज़ादा है नहीं उसके अंदर simple मैं आपको दिखाता हूँ आपको पता चल जाएगा सबसे पहले हमें command prompt में जाना है ठीक है वाद इसका जो terminal होता है Linux में जिसे हम तो तर्मिनल में जाने के बाद सबसे पहली चीज जो आपको करनी है वो नैनो स्पेस तो नैनो क्या है ठीक है डाल एक टेक्स्ट एडिटर है ठीक है जो की एक कमंड लाइन बेस्ट है मतलब नैनो में आपको कोई ऐसा ग्राफिकल इंटर फेस excellency नहीं मिलेगा यहां पर जो editing आप करोगे वो टर्मिनल में ही करोगे ठीक है ना तो सबसे पहले नैनो उसके बाद में आपका file का नाम तो मैं अभी hello नाम का file बना लेता हूँ hello.sh आपको जो भी मतलब जो भी आपका shell scripting का file होगा जो भी shell scripting का code होगा उसका extension sh होना चाहिए ठीक है तो यहाँ पर जो मैंने hello.sh डाल दिया है enter कर दिया और उसके बाद में echo space double quotes और hello world ठीक है hello world टाइप कर लिया फिर बाद में control और c दबाना है और उसके बाद में आपको पूछेगा कि आपको save करना है या नहीं करना है तो मुझे save करना है तो मैं why दबाऊंगा और उसके बाद में enter दबाऊंगा that's it और उसके simple next step क्या है sh interpreter को मैं select करूँगा मतलब sh लिखने का मतलब क्या है कि मैं sh interpreter को मेरा hello.sh का file दे रहा हूं interpret करने के लिए तो इसी प्रकास से sh type कर लिया sh a command है और उसके बाद में मेरा जो file है वो मैंने उस interpreter को दे दिया और enter दबा दिया तो यहाँ पर मेरा जो output है वो मुझे मिल गया तो यहीं काफे simple है आ शेल स्क्रिप्टिंग में कोड करना तो बने नहीं है मेरे साथ मैं और वी वीडियो डालूंगा शेल स्क्रिप्टिंग के बारे में पहले जो वीडियो होंगे वो basically basic blocks होगे मतलब if-else बाद में looping statements तो यह सारी जो चीज़े हैं जो basic programming language में होती है यह सारी चीज़े हम पहले cover करेंगे उसके बाद में we will go for some guide of a small project मतलब एक file manager हमें बनाना है तो कैसे बनाएंगे तो इस प्रकार से हम आगे-आगे वीडियो बनाते जाएंगे तो subscribe किजिए और alert button तो ज़रूर दबाईए और वीडियो अच्छा लगा तो like कीजिए और share कीजिए थैंक्यू